कुछ ऐसे kitchen tips हैं ना जो काफ़ी ट्रेंडिंग में है, वायरल हो रहे हैं और क्या वो kitchen tips वाकई हमारे लिए काम के हैं या नहीं, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। वेलकम टू माय चैनल, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की ये tips अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो ज़रूर कर ले। तो सबसे पहला trending kitchen tips है सिंदूर को लेकर। तो अभी काफ़ी वायरल हो रहा है कि हम होममेड सिंदूर बना सकते हैं। तो चलिए ये भी हम भी ट्राई कर लेते हैं, वाकई हम बना सकते हैं ये सिंदूर कुमकुम। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है हल्दी। तो मैंने दो छोटी चम्मच हल्दी ले ली है, जो हम खाने में यूज़ करते हैं वही हल्दी। अब इस हल्दी को हम डाल देंगे ग्राइंडर में। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा वाला मिक्सी का जार ले लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी। तो देखिए यहाँ पे हल्दी जो रेगुलर यूज़ करते हैं वही लेना है, कोई एक्स्ट्रा हल्दी नहीं है। अगर घर की बनी हुई तो सबसे बेस्ट है। अब इसमें हम डाल देंगे पाँच चीज़ें और। तो सबसे पहला हमने हल्दी लिया, दूसरा हम डालेंगे बेकिंग सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो हम डालेंगे। तो मैंने दो चम्मच हल्दी लिया था, आधी छोटी चम्मच सोडा डाला है। अब इसी के साथ इसमें दो छोटी चम्मच हम घी डाल देंगे। तो यहाँ पे रिफाइन जो रिफाइन तेल भी ले सकते हैं, लेकिन घी लेंगे तो सबसे अच्छा रहेगा। अब इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे गुलाब जल। तो गुलाब जल भी आपको एक छोटी चम्मच ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। बस इससे क्या होगा, बहुत अच्छी खुशबू आएगी। तो एक छोटी चम्मच मैंने गुलाब जल डाल दिया है। अब इसमें हम एक और चीज़ डालेंगे, वो है नींबू का रस। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है नींबू, और नींबू को हम निचोड़ लेंगे और एक छोटी चम्मच के करीब इसमें नींबू का रस डालेंगे। ये भी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक छोटी चम्मच ही डालना है। तो देखिए झाग जैसे ही वो नींबू का रस सोडे के ऊपर जाएगा, बहुत सारे बबल्स आने लगेंगे। तो मैंने एक छोटी चम्मच नींबू का रस ले लिया है। अब इसके बाद इसमें हम डाल लेंगे चूना, जो पान के ऊपर लगाते हैं ना वो चूना जो हम खाते भी है, वही वाला चूना मैंने लिया है एक छोटी चम्मच के करीब। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें पीस लेना है, ग्राइंड कर लेना है, कुछ नहीं ऐड करना, बस इतना ही चीज़ें हैं। और चलिए मैं ग्राइंड करके आपको दिखाती हूँ कैसा इसका रिजल्ट। तो यहाँ पर मैंने ग्राइंड कर लिया है और देखिए इसका कलर कुछ इस तरीके से आया है। ये कुमकुम तो बन गया है, लेकिन रोली जो पूजा करने में यूज़ करते हैं ना उसके जैसा मैरून कलर हो गया है, लेकिन रेड कलर तो नहीं आया। हो सकता है कि मैंने जो हल्दी यूज़ किया है वो बाज़ार का है, मिलावट इसमें ऑलरेडी पहले से मिलावट हो। आप हो सकता है घर की जो हल्दी होती है प्योर वाले ले तो शायद उससे बन सकता है, लेकिन ये सिंदूर तो नहीं बना, लेकिन रोली ज़रूर बन गया है। तो इसको मैं थोड़ा सा मैंने क्या किया ना, हाथ पे लगा के भी आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से हाथों के ऊपर मैंने लगाया है और देखिए कलर तो लाल ही आ रहा है, येलो नहीं आ रहा है। थोड़ा सा मैं पानी में भी मिक्स करके चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए पानी में डालने से थोड़ा सा लाल और पीला आ रहा है। हाँ, रोली की जगह यूज़ कर सकते हैं, होममेड ऑर्गेनिक चीज़ें हैं। बस आप हल्दी जो ले और अच्छे मटेरियल वाला ले, मतलब जो घर की बनी होती है शुद्ध वाला, वो वाला ले सकते हैं तो अच्छा बनेगा। और घर पे ऑर्गेनिक कुमकुम आप बना के रोली बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन सिंदूर तो नहीं बनेगा।
और यहाँ पे देखिए मैंने इसे पानी में भी घोला तो ये कुछ इस तरीके से मेहंदी जैसे हम लगाते हैं ना उस तरीके से बन के तैयार हो गया है। तो सिंदूर तो नहीं बना लेकिन रोली ज़रूर बन गया। आई होप कि आपको ये tips अच्छी लगी हो। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। दूसरा tips है इस तरीके का टी शर्ट को लेकर, जो टी शर्ट के ऊपर थोड़े से पेंट वर्क किया होता है, इस तरीके से पेंट से लिखा रहता है या फिर कोई भी कार्टून इसके ऊपर बना होता है। जब हम इसे धोते हैं या फिर आयरन करते हैं ना तो थोड़े से ये ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया tips आपको मैं बता रही हूँ। आपको क्या करना है, जब भी आप इसे आयरन करें तो डायरेक्ट आयरन को इसके ऊपर ना रखें। देखिए ये तो थ्री डी है, पूरा उभरा हुआ है। जैसे इसके ऊपर गर्म आयरन रखेंगे तो ये चिपक जाएगा और आयरन भी ख़राब हो जाएगा और टी शर्ट तो हमारा बेकार हो ही जाएगा।
तो डायरेक्ट आयरन ना लगाएँ वहाँ पर वहाँ पर आपको ले लेना फॉयल पेपर। तो फॉयल पेपर ले लेंगे और उसके ऊपर आपको बिछा देना इस तरीके से, बस, और कुछ नहीं करना। फिर आयरन को गर्म कर लीजिए और अच्छे से आप अपने टी शर्ट को आयरन कीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, आपका आयरन भी सही रहेगा और टी शर्ट भी एकदम अच्छे से आयरन हो जाएगा। और ख़ासकर ये tips ना, जब आप बच्चों को टी शर्ट आयरन करते हैं, उनके टी शर्ट पे काफ़ी प्रिंट किए होते हैं, आ, मतलब कार्टून बने होते हैं, तो वहाँ पर आप इस tips को अपना सकते हैं। और इस टिप तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला यूजफुल tips है टी शर्ट को लेकर ही। हम क्या करते हैं, जब भी टी शर्ट को या शर्ट को फोल्ड करते हैं तो क्या करते हैं, हम पहले स्लीव को इस तरीके से फोल्ड करते हैं, फिर नीचे वाला जो पार्ट है ऊपर की तरफ रख देते हैं और ये हमारा टी शर्ट फोल्ड हो गया। बस अब इसे हम कहीं भी रख देते हैं। तो लेकिन इसमें ना खुलने का ज़्यादा डर होता है कि जैसे ही हम इसको कहीं रखेंगे थोड़ा सा भी हाथ लगेगा एक कपड़े के साथ दूसरे कपड़े के साथ ये खुल जाएगा, फिर इसकी जितनी सारी हमने तय करके रखी तय खुल जाएगी। तो यहाँ पर बहुत ही बढ़िया एक आपको तय करने का तरीका बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है, जो भी आपके पास टी शर्ट है उसके नीचे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। पहले हमें नीचे से फोल्ड करना है और उसके बाद हम इसके स्लिप्स को फोल्ड करेंगे। तो बस आप देखिए जिस तरीके से मैं वीडियो में बता रही हूँ ना, बस उसी तरीके से आपको करना है। तो पहले हमें नीचे से फोल्ड करना है, फिर इसके दोनों स्लीव्स इस तरीके से हमें फोल्ड कर देने हैं, फिर इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख देना है। अब हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ से हमने फोल्ड कर लिया, अब ऊपर वाला इस तरीके से हमें रोल करते जाना है। कुछ नहीं करना है, बस इसे रोल करते रहिए और इस तरीके से आने के बाद हमें थोड़ा सा इसे घुमा देना है और ये जो हमने नीचे फोल्ड किया था ना उसे इसके ऊपर इस तरीके से डाल देना है। सेम जैसे मैंने आपको बताया ना, बस उसी तरीके से कीजिएगा। और ये देखिए एकदम छोटा सा एक पिलो बन के तैयार हो गया है। और जैसे हम बचपन में पिलो बनाते थे रुमाल वगैरह का, बस उसी तरीके से करना, बस थोड़ा सा आपको चेंज कर लेना है इसको। तो यहाँ पर हमारा एक छोटा सा पिलो बन के तैयार हो गया है। चलिए एक बार में आपको समझ में नहीं आया तो हम दूसरा भी एक और टी शर्ट में आपको फोल्ड करके दिखा देती हूँ। सेम उसी तरीके से पहले हमें नीचे से फोल्ड कर लेना है और फिर इसके स्लीव्स को फोल्ड कर लेना है, दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख लेना है और फिर ऊपर वाला पार्ट इस तरीके से रोल करते हुए लेके आना है और जो हमने फोल्ड किया था इसके ऊपर से कवर कर देना और ये हमारा छोटा सा पिलो बन के तैयार हो गया है। तो इस तरीके से आप ढेर सारे टी शर्ट को कहीं भी एडजस्ट करके रख सकते हैं। I hope कि ये छोटे छोटे tips आपको अच्छे लग रहे हैं। प्लीज़ अच्छा लगे तो इसे शेयर ज़रूर करें।
रिक्वेस्ट है कि इसे शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला यूजफुल टिप्स है इस तरीके के जो धूप बत्ती होती है, ये तो सॉफ्ट वाली है, ये काफ़ी जल्दी जल जाती है और इसमें ना उतने धुआँ नहीं होता है। लेकिन जब कभी सूखे वाले हम जलाते हैं तो एक तो सूखे वाले जो होते हैं ना थोड़ा सा जलने में ज़्यादा टाइम लेते हैं और इसमें काफ़ी धुआँ भी निकलता और इसमें एक प्रॉब्लम और होती है कि एक बार में ना ढेर सारे धुआँ निकलते हैं और घर में थोड़े से जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उन्हें थोड़ा ये धुआँ ना बहुत ज़्यादा मतलब गले में लगती है। तो वहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आप इस तरीके के छोटे धूप बत्ती यूज़ करते हैं सूखे वाले, तो वहाँ पर आप थोड़ा सा इसके ऊपर घी लगा लीजिए या फिर तेल लगा लीजिए, उसके बाद इसे जलाइएगा तो ये ना बहुत धीरे धीरे भी जलेगा और इसकी जो धुआँ है ना कम निकलेगी। मैं आपको जला के भी दिखा देती हूँ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ कहने के लिए है। एक बार इस सारे tips को अपना के ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो और आपको ये tips पसंद आती है तो प्लीज़ इसे जितना हो सके अपने फैमिली फ्रेंड्स से शेयर ज़रूर करें। जितना आप शेयर करेंगे मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगी। साथ ही आप मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आप इस वीडियो को कौन सी सिटी से देख रहे हैं, कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। तो ये है ना काम के tips. देखिए इसमें से धुआँ भी आपको थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा, इसे अपनाइए और हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारा अगला यूजफुल टिप्स है, बहुत ही काम आने वाला है ये tips. अभी नवरात्रि चल रहा है, अब सभी के घरों में पूजा पाठ चल ही रहा होगा। तो यहाँ पर मैं बहुत ही बढ़िया एक आटे का दिया बनाना बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है, नॉर्मल जो रोटी वाला आटा होता है वही ले लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा एक में कलर मिक्स कर दिया और एक मैंने प्लेन रखा है। अब इसे हम बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, बस उसी तरीके से एक छोटी सी रोटी बेल के तैयार कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा आटा लिया, तो इसमें मैंने दो पतली पतली रोटियाँ बना के तैयार कर ली है, मतलब दो लाल वाली और दो सफ़ेद वाली। तो इस तरीके से रोटी तैयार करने के बाद इसे हमें कट कर लेना है ताकि हमारा जो दिया है ना परफेक्ट शेप में बने। तो मैंने एक छोटी कटोरी से इसे काट लिया है और काटने के बाद हमें क्या करना है, इसके और छोटे छोटे पीसेस कट कर लेने हैं। तो हमें पहले बीच से कट कर लेना है, फिर एक और बार इसके छोटे छोटे मतलब ट्रायंगल शेप में।
तो इस तरीके से आपको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। देखिए बस ट्रायंगल शेप हमारे बन के तैयार हो गए। बहुत इजी है। अभी नवरात्रि चल रहा है, अगर आपके घर में थोड़े से रंगोली वगैरह बनाते हैं, सजाते हैं या फिर आटे के दिए बनाते हैं ना, तो इस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छा लुक आता है, देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। लेकिन उसमें कलर ज़रूर ऐड करिएगा, कलर वाले बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए आटे को काटने के बाद आपको इस तरीके से इसे एक के ऊपर रख लेना है, सेम जैसे मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ उसी तरीके से फिर इसे हमें रोल कर लेना है। और देखिए एकदम हाथों को थोड़ा सा दबाते हुए रोल कीजिएगा, नहीं तो आटा सारा निकल जाएगा, ताकि ये चिपक जाए। उसके बाद हमें बीच से कट कर लेना है, सेम इसी तरीके से हमें सेकंड वाला भी तैयार कर लेना और इसे थोड़ा सा हाथों से दबा देना है। और ये देखिए एकदम छोटे-छोटे गुलाब बन के तैयार हो गए। आप चाहें तो थोड़ी सी बड़ी रोटी बनाइए तो बड़े जो दिए बड़े बन के तैयार होंगे। और लाल वाले बहुत ही प्यारा लग रहा था जब मैंने बनाया था तो।
सेम उसी तरीके से इसे तैयार कर लेना है और बीच से हमें कट कर लेना है। अगर आपके आटे एक दूसरे से चिपकते नहीं है ना तो थोड़ा सा पानी लगा के इसके ऊपर रखिए और ये हमारे क्यूट से दिए बन के तैयार हो गए। इसके ऊपर बत्ती रख देते हैं। तो ये बत्ती आप चाहें तो इसमें तेल डाल के भी जला सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पहले से घी में भिगे हुए बत्ती है तो मैंने इसके ऊपर रख दिया। अब देखिए मैं आपको जला के दिखा रही हूँ। तो ये बहुत ही क्यूट लग रहा है, इतना बहुत ही प्यारा लग रहा था। एक बार ये सारे tips को अपना के देखिए, पसंद आए तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी। Bye bye, thank you.